भारत में कॉमिडी के बाशाह कह जाने वाले कपिल शर्मा कई सालूसी लोगों को हसा रहे हैं अपने बेहतरीन अंदाजवा पंच से उन्होंने टेली वीजन पर प्रसारित होने वाले अपने शोद्धा कपिल शर्मा शो के माध्यम से अपने सभी फैंस के दिल में एक खास जगा बना ले है आपको बता दे कि अब तक कपिल के शो में खेल जगत से द्वेन ब्रावो, विरेंदर सहवाग, वसीम अकरम, क्रिस गेल और कई अन्य क्रिकेटरों ने इस शो में सिर्कत की है लेकिन आपको बता दे कि क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को अब तक इस शो में हाजरी लगाती नहीं देखा गया है जब सचिन के उपर बनी उनकी बायूपिक फिल्म सचिन ए बिलियन ड्रेम्स रिलेज हुई थी उस समय ऐसे कयास लगाए जा रहे थी कि सचिन इस फिल्म के नाते कपिल शर्मा शो में सिर्कत करेंगे लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और सचिन तेंदुलकर के फैंस के लिए उस दोरान एक बुरी खबर आई थी और वो खबर ये थी कि कपिल शर्मा के शो में सचिन शायद अब कभी भी नहीं आएंगे कपिल ने बीका नेर में अपने इंटर्वियो के दोरान आखिरकार इस बात का खुलासा किया था कि सचिन कभी शो में क्यों नहीं आते अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि क्या कोमेडियन कपिल शर्मा और स्टार क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर के बेच कुछ विवाद है तो चलिए आपके इस कयास को दूर करते हैं आपको बता दें कि उन दोनों के बेच कुछ भी ऐसा विवाद नहीं है हाला कि कारण बहुत छोटा है जिसकी वज़ा से कपिल शर्मा के शो में सचिन नहीं जाते कपिल ने मेडिया से कहा था कि वह अपने शो में हर ऐसे सेलिब्रिटी को इनवाइट करना चाते हैं जो लोगों को कुछ सीख दे, प्रेण ना दे सचिन तेंदुलकर और मशोर गाई का लता मंगेश कर बहुत ही प्रेणा दायक है कपिल ने इन दोनों से शो में आने की उस वक्त गुजारिश के थी जबकि दोनोंने एक ही बात कही उन्होंने कहा कि शो में आने के बात भी क्या करेंगे वे तो लोगों को हसाना भी नहीं जानते